Hello hello everyone, very welcome. So guys, UGC NET exam paper 1 की हम यहाँ पर क्लास कर रहे हैं। गाइस आज हम ICT को कंप्लीट करेंगे और इससे पहले हमने ICT की 2 क्लास कर लिया है। आज हमारा थर्ड क्लास है, तीसरा क्लास है, यानी कि information and communication technology. Guys जिन लोगों ने अभी तक इससे पहले की क्लास नहीं देखी, डिस्क्रिप्शन पर जाइए, playlist का लिंक दिया हुआ है, आप वहां से सारी क्लास को देख सकते हैं। गाइस हमने देखिए यहाँ पर हमने teaching aptitude, research aptitude, communication complete कर लिया है और आज आपका ICT भी कंप्लीट हो जाएगा। देखिए इस प्लेटफॉर्म पर, इस यूट्यूब चैनल पे देखिए playlist पर आपको जाना है और UGC NET, UGC NET JRF paper 1 all units complete यहाँ पर आपको जाना है। देखिए यहाँ पर आपको जाना है और यहाँ पर देखिए आपका आज 4 यूनिट कंप्लीट हो गया है। UGC NET exam paper 1 का syllabus भी यहाँ पर दिया गया है, तो आप इन क्लासेस को जरूर देखिएगा यदि आप Paper 1 की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, Paper 1 में बेहतर और अच्छा स्कोर करना चाहते हैं तो आप इन क्लासेस को जरूर देखिएगा। Paper 1 के लिए हमारा pyq MCQ series भी स्टार्ट हो गया है, my paper 1 pyq MCQ series start हो गया है। यहाँ पर अभी हमने कम्युनिकेशन के 50 क्वेश्चन किए हैं, सॉल्व किए हैं। सो गाइस देखिए यहाँ पर आप ज्योग्राफी की भी प्रिपरेशन कर सकते हैं, UGC NET exam यहाँ पर ज्योग्राफी की प्रिपरेशन कर सकते हैं। कंप्लीट ज्योग्राफिकल थॉट यहाँ पर करवा लिया गया है। और my paper 1 series, my geography series को जरूर देखिएगा, कंप्लीट पूरा देखिएगा, आपको बहुत हेल्प मिलेगी। गाइस देखिए, देखिए आपको करना क्या है, Telegram channel को ज्वाइन करना है, Telegram channel को आपने सब्सक्राइब करना है। डिस्क्रिप्शन पर जाइए, Telegram channel का लिंक दिया हुआ है, आप वहां से Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए या फिर टेलीग्राम पे सर्च कीजिए this is study, आपको मिल जाएगा और Telegram channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। इंस्टाग्राम पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं और फेसबुक पेज को लाइक कर सकते हैं। सो गाइस क्लास को स्टार्ट करते हैं। इस यूट्यूब चैनल को, इस प्लेटफॉर्म को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए जो पहली बार आए हैं। और गाइस देखिए क्लास को लाइक कीजिए और शेयर जरूर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिए। क्लास का notification आपको तभी मिलेगा जब आप बेल आइकन को प्रेस करेंगे। सो गाइस देखिए उच्च शिक्षा में डिजिटल पहले आज हम पढ़ेंगे। इससे पहले हमने ICT के बारे में पढ़ लिया था, कंप्यूटर के बारे में पढ़ लिया था, इंटरनेट के बारे में पढ़ लिया था। आज हम पढ़ेंगे उच्च शिक्षा में डिजिटल पहल क्या क्या पहले हुई थी।
जो जो डिजिटल तकनीकी और इंटरनेट क्रांति के परिणाम से ही, परिणाम स्वरूप यानी कि परिणाम से ही उच्चतर शिक्षा में यानी कि हायर एजुकेशन में बहुत सारे डिजिटल पहले पहलू आए, बहुत सारे परिवर्तन आए, बहुत सारे डिजिटल पहलू आए, जिनसे क्या हुआ, जो उच्च शिक्षा है यानी कि जो हायर एजुकेशन है उनकी गुणवत्ता में, उच्च शिक्षा की गुणवत्ता में पहुंच में सुधार हुआ है। ठीक है, उच्च शिक्षा की गुणवत्ता और पहुंच में क्या हुआ था, सुधार हुआ है। और ये जो प्रोजेक्ट्स हैं यानी कि जो उच्च शिक्षा में जो डिजिटल पहल है यानी कि जो डिजिटल तकनीकी है, टेक्नोलॉजी है और जो इंटरनेट है, इन इन प्रोजेक्ट से इन प्रोजेक्ट से उच्चतर शिक्षा में क्या हुआ, डिजिटल सॉरी डिजिटलाइजेशन हुआ, यानी कि क्या हुआ, डिजिटलाइजेशन हुआ, जिससे क्या हुआ, हायर एजुकेशन का डिजिटल डिजिटली सॉरी डिजिटलकरण किया गया। ठीक है, यानी कि हायर हायर एजुकेशन का, उच्च शिक्षा का डिजिटल करण किया गया, यानी कि डिजिटल किया गया। ठीक है, अब देखिए इसके बारे में जो हायर उच्च शिक्षा के जो पहलू हैं, कौन कौन से पहलू हैं जिस कारण से उच्चतर शिक्षा में हायर हायर एजुकेशन में तकनीकी और इंटरनेट के इंटरनेट के माध्यम से क्रांति लाई गई, वो कौन से पहलू हैं उनको हम अच्छे से यहाँ पर पढ़ेंगे। गाइस थोड़ा पानी पी लेता हूँ। देखिए जो स्वयं पोर्टल है, स्वयं पोर्टल लाया गया और किसके माध्यम से लाया गया, मानव संसाधन विकास मंत्रालय। याद रखिएगा, मानव संसाधन विकास मंत्रालय के माध्यम से स्वयं पोर्टल लाया गया, स्वयं को लाया गया। देखिए स्वयं एमएचआरडी यानी कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय एमएचआरडी और क्या है, अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद यानी कि AICTE, AICTE। देखिए एमएचआरडी और ICT की मदद से माइक्रोसॉफ्ट की सहायता से बनाया गया, माइक्रोसॉफ्ट की सहायता से बनाया गया। किसको, स्वयं को। तो देखिए इसको, इस बात को अच्छे से याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं और आगे बनते आए हैं और आगे भी बनते रहेंगे कि स्वयं पोर्टल को किसकी सहायता से, किसकी मदद से बनाया गया या लाया गया, तो एमएचआरडी और AICT यानी कि भारतीय तकनीकी शिक्षा, अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद द्वारा। देखिए एमएचआरडी और AICT, AICTE द्वारा माइक्रोसॉफ्ट की सहायता से बनाया गया, लाया गया। और ये क्या है, जो स्वयं पोर्टल है, क्या है, ऑनलाइन शिक्षा पोर्टल है। बहुत बार क्वेश्चन ये भी आ जाता है कि स्वयं क्या है, तो स्वयं क्या है, एक एजुकेशनल पोर्टल है, यानी कि शिक्षा का ऑनलाइन पोर्टल है, ऑनलाइन शिक्षा का, ऑनलाइन एजुकेशन का एक क्या है, पोर्टल है। और इसका उद्देश्य क्या है, शिक्षा के तीन आधारभूत सिद्धांत हैं। इसका जो उद्देश्य है, जो ऑब्जेक्टिव है स्वयं का, क्या है, पहुंच, यानी कि सभी तक पहुंच बने, दूर दराज जहां पर कोई भी स्कूल या कॉलेजेस जहां पर कुछ भी उपलब्ध नहीं है, जहां पर सिर्फ इंटरनेट है, तो वहां पर स्वयं के माध्यम से वो बच्चा वहां पर पढ़ सकता है। ठीक है, यानी कि एमए पोस्ट ग्रेजुएशन और ग्रेजुएशन की वहां पर एजुकेशन ले सकता है, क्लासेस ले सकता है। यानी कि पहुंच का, यानी कि कोई गरीब या कोई भी अमीर, गरीब हो या अमीर हो, सबकी पहुंच हो, स्वयं पोर्टल के माध्यम से सभी की पहुंच हो। और जहां पर स्कूल या कॉलेजेस या टीचर्स नहीं हो पाते हैं, कुछ कॉलेजेस में ऐसा देखा गया है, तो वहां पर भी स्वयं के माध्यम से स्टूडेंट्स पढ़ सकते हैं। और निष्पक्षता, ऐसा नहीं है कि वहां पर अमीर बच्चे ही पढ़ सकते हैं, गरीब भी, अमीर गरीब का कोई भेदभाव नहीं है, सभी वहां पर पढ़ सकते हैं। और देखिए स्वयं पोर्टल पर जो बच्चा एजुकेशन लेता है, जो शिक्षा लेता है, बिल्कुल निःशुल्क है। ठीक है, बिल्कुल निःशुल्क है, कोई भी फीस नहीं ली जाती। और गुण गुणवत्ता को प्रमोट करता है। क्या करता है? गुणवत्ता को प्रमोट करता है, यानी कि वहां पर हायर लेवल की क्लासेस दी जाती है, हायर एजुकेशन में हायर लेवल की क्लासेस दी जाती है। इतना आपको समझ आ गया ना, स्वयं क्या है, स्वयं पोर्टल क्या है, ये समझ आ गया ना। M H R D A I C T द्वारा माइक्रोसॉफ्ट की मदद से लाया गया ऑनलाइन शिक्षा का एजुकेशनल पोर्टल है। इसके तीन ऑब्जेक्टिव हैं, क्या है? सभी तक पहुंच हो, निष्पक्षता हो और गुणवत्ता को प्रमोट करना चाहिए, प्रमोट करता है। अब देखिए स्वयं प्रभा, स्वयं प्रभा क्या है? तो देखिए स्वयं प्रभा डीटीएच चैनलों का एक समूह है। स्वयं प्रभा क्या है? एक डीटीएच चैनलों का एक समूह है स्वयं प्रभा, जिसमें क्या है, जी सैट जी सैट फिफ्टी उपग्रह का उपयोग करके, यानी कि जी सैट पंद्रह उपग्रह का उपयोग करके उच्च गुणवत्ता वाले शैक्षिक कार्यक्रमों को प्रसारित किया जाता है। स्वयं प्रभा क्या है? एक डीटीएच चैनलों का एक समूह है। क्या है? डीटीएच चैनलों का एक समूह है। यह छात्रों को यह छात्रों को समय के अनुसार अध्ययन करने की स्वतंत्रता प्रदान करता है। स्टूडेंट्स देखिए अपने टीवी पे, अपने चैनल्स पे, टीवी के चैनल्स पे वहां पर एजुकेशन क्लासेस ले सकता है। और जो स्वयं प्रभा के कितने चैनल्स हैं? 34 चैनल हैं। यहाँ पर मेंशन नहीं किया गया है, इस बात को आप याद रखिएगा। 34 चैनल हैं स्वयं प्रभा के, 34 चैनल हैं स्वयं प्रभा के, 34 चैनल हैं। गाइस देखिए पहले 32 थे यानी कि 32 थे, लेकिन अब 34 हो गए, करंट में 34 डीटीएच चैनल हो गए स्वयं प्रभा के। इस बात को अच्छे से याद रखिएगा। बहुत बार क्वेश्चन आ जाता है कि डी स्वयं प्रभा के कितने डीटीएच चैनल हैं, तो आपको याद रखना 34 डीटीएच चैनल हैं, जो क्या है जी सैट जी सैट जी सैट पंद्रह उपग्रहों के द्वारा प्रसारित किया जाता है। जी सैट पंद्रह उपग्रह के उपयोग से प्रसारित किया जाता है। और ये क्या होते हैं, स्वयं जो स्वयं प्रभा क्या करता है, शैक्षिक कार्यक्रम को प्रसारित करता है, यानी कि एजुकेशनल क्लासेस को प्रसारित करता है। ठीक है, एजुकेशनल क्लासेस को प्रसारित करता है।
अब है ई शासन और ई गवर्नेंस। ई शासन और ई गवर्नेंस क्या है? ये दोनों है ना, जो ई शासन और ई गवर्नेंस, ये दोनों क्या है, ये दोनों शब्द क्या है, सरकारी सेवाओं और सूचनाओं को जनता तक पहुंचाने के लिए और तकनीकी सूचना प्रौद्योगिकी का प्रयोग करने की पहलू को दर्शाते हैं। कहने का मतलब जो ई शासन ई गवर्नेंस है, ये दो शब्द हैं, ये सरकारी सेवाओं और सूचनाओं को जनता तक पहुंचाने के लिए टेक्नोलॉजी के माध्यम से, यानी कि कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का प्रयोग करके दर्शाता है, यानी कि जनता तक पहुंचाता है। ई शासन से शासन प्रक्रियाओं में सुधार आया है, यानी कि ई शासन से कहने का मतलब यह है कि जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, इसके माध्यम से, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के माध्यम से शासन प्रक्रिया में सुधार आया है। कहने का मतलब यह है कि जो एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोसेस है उसमें क्या हुआ है, सुधार हुआ है। जैसे जैसे कि भ्रष्टाचार में कमी, सेवाओं और गुणवत्ता में वृद्धि हुई है और भागीदारी को प्रोत्साहित किया गया है। यानी कि जो पार्टिसिपेट होते हैं उनको क्या किया गया है, एस, उनको जो पार्टिसिपेट है, जो एस्पिरेंट्स होते हैं, जो पार्टिसिपेट होते हैं उनको प्रोत्साहित किया गया है, अप्रिसिएट किया गया है। ठीक है, आपने अब देखा होगा सारे फॉर्म पहले क्या होते थे, ऑफलाइन भरे जाते थे। एक फॉर्म आता था मार्केट में, किसी भी जॉब का या वैकेंसी का, कोई भी वैकेंसी आती थी गवर्नमेंट या प्राइवेट, कहीं पर भी कोई भी कंपनी का हो या गवर्नमेंट वैकेंसी आती थी कहीं पर भी, तो पहले फॉर्म आता था, फॉर्म भरे जाते थे, डॉक्यूमेंट सारे फोटोकॉपी लगाए जाते थे, एक डाक बनाई जाती थी और उसको बाई पोस्ट, स्पीड पोस्ट किया जाता था, है ना। लेकिन अब सारे फॉर्म कैसे भरे जा रहे हैं, ऑनलाइन भरे जा रहे हैं, सारा कुछ ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हो रहा है, ऑनलाइन फॉर्म भरे जा रहे हैं, सबमिट हो रहे हैं ऑनलाइन, है ना। तो ये क्या है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है। क्या है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है। इससे क्या हुआ, सुधार हुआ है, है ना। पहले क्या होता था, फीस जमा होती थी, है ना, फीस जमा होती थी, बैंक में जाओ, ड्राफ्ट लगाओ, है ना। अब क्या हो रहा है, ऑनलाइन फीस कट रही है। आपने कॉलेज में ग्रेजुएशन, पोस्ट पोस्ट ग्रेजुएशन में जो कोई बच्चे एडमिशन लेते हैं आप में से, तो सारी फीस आपकी ऑनलाइन कट रही है। पहले क्या होता था, कॉलेज में जाओ, फीस रसीद कटाओ, फीस जमा करो, लाइन पे लगो, है ना। अब ऐसा नहीं होता है। तो ये किसके द्वारा, किसके उपयोग से हो रहा है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के उपयोग से, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के उपयोग से ये सारा कुछ किया जा रहा है। इससे क्या होगा, भ्रष्टाचार में कमी होती है और सेवाओं में गुणवत्ता होती है और वृद्धि और भागीदारी को प्रोत्साहित किया गया है। यानी कि जो पार्टिसिपेट हैं, जो एस्पिरेंट्स हैं, उनको अप्रिसिएट किया गया है, प्रोत्साहित किया गया है। ये जो पहलू हैं उच्च उच्चतर शिक्षा और सरकारी प्रक्रियाओं में डिजिटलाइजेशन की महत्वपूर्ण उपलब्धियां हैं, जो शिक्षा के क्षेत्र में सुधार और सेवाओं के पहुंच में सुधार प्रमोट करता है। कहने का मतलब यह है कि जो ये पहलू हैं, जो ये पहलू हैं उच्चतर शिक्षा में, हायर एजुकेशन में, और जो गवर्नमेंट की जो प्रोसेस होता है, जो सरकारी जो प्रक्रिया होती है, उसमें सारा कुछ महत्वपूर्ण जो कोई भूमिका निभा रहा है वो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी निभा रहा है। कैसे? डिजिटलाइजेशन के माध्यम से।
डिजिटल डिजिटलेशन के माध्यम से, डिजिटलेशन के माध्यम से या डिजिटलाइजेशन के माध्यम से अहम भूमिका निभा रहा है। इससे क्या क्या हो रहा है, शिक्षा के क्षेत्र में सुधार हो रहा है, सेवाओं तक पहुंच हो रही है और क्या हो रहा है, सुधार को प्रमोट करता है, सुधार को प्रमोट किया जा रहा है। इतना आपको समझ आ गया ना। अब देखिए ई गवर्नेंस के एरिया को हम पढ़ेंगे यहाँ पर। गाइस जिन लोगों ने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है तो क्लास को लाइक कर लीजिए, जो पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिए। देखिए ई गवर्नेंस के क्षेत्र, देखिए ई गवर्नेंस के क्षेत्र, स्कोप ऑफ ई गवर्नेंस यानी कि ई गवर्नेंस के जो एरिया है, क्षेत्र है, तो देखिए सरकार से लेकर नागरिकों तक और सरकार से सरकारी संगठनों तक जानकारी और सेवाओं का प्रवाह समाज में होता है। कहने का मतलब यह है कि सरकार से नागरिकों तक जो सूचना पहुंचती है, जो इंफॉर्मेशन पहुंचती है, नागरिकों से सरकार तक इंफॉर्मेशन सूचना पहुंचती है, यानी कि जो सरकारी संगठन तक जानकारियां पहुंचती है, सरकार से सरकार से जानकारी नागरिकों तक पहुंचती है, है ना, सरकार से भी नागरिकों को जानकारी मिलती है, सूचना मिलती है, इंफॉर्मेशन मिलती है। तो ये क्या है, सेवाओं का प्रवाह समाज में होता है। ये सारी सेवाओं का, इन सभी सेवाओं का प्रवाह होता है समाज में। इसका जो माध्यम है इंटरनेट के जरिए से होता है। इसका माध्यम कैसा होता है, इंटरनेट के जरिए से होता है। जैसा कि आजकल सोशल मीडिया के माध्यम से, फेसबुक, इंस्टाग्राम के माध्यम से, ट्विटर के माध्यम से सूचना दी जाती है, सूचना पहुंचाई जाती है सभी नागरिक तक, ठीक है, सभी नागरिकों तक, जिसमें केंद्रीय सरकार, राज्य सरकारें और उनके विभाग, नागरिकों, व्यापारी और सरकारी संगठन शामिल होते हैं। जिसमें क्या होता है, केंद्र सरकार, राज्य सरकार, उनके विभाग, नागरिक और व्यापारी सरकारी संगठन शामिल होते हैं। आजकल सोशल मीडिया पे सभी राज्य सरकार, केंद्र सरकार, सारा कुछ ट्वीट, ईमेल, जीमेल के माध्यम से, ट्वीट के माध्यम से, जीमेल के माध्यम, देखिए आम नागरिकों को कोई बात सरकार तक पहुंचानी है तो कैसे पहुंचाते हैं, कोई कैंपेनिंग करके पहुंचाता है, कोई मेल करके पहुंचाता है, कोई ट्वीट करके ट्वीट करके पहुंचाता है। और किसी को सरकार को आम नागरिकों तक पहुंचाना कैसे पहुंचाता है, मीडिया के माध्यम से पहुंचाता है, है ना, सोशल मीडिया के माध्यम से पहुंचाता है, ट्विटर के माध्यम से पहुंचा देता है। सरकार को भी, केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार हो, ठीक है। तो दिए गए क्षेत्रों के माध्यम से सरकार की पहुंच को समझा जा सकता है। जो एरिया दिया गया है यहाँ पर, इन माध्यमों से सरकार की पहुंच को अच्छे से समझा जा सकता है। जैसे सरकार से नागरिक तक, यानी कि government to citizen, sorry citizen, citizen नहीं है, सिटीजन, ठीक है, मेडिसिन का नाम है सिटीजन, वो नहीं है। आप यहाँ पर गवर्नमेंट टू सिटीजन यानी कि सरकार से नागरिक, सिटीजन नागरिक को कहा जाता है, आप सभी को अच्छे से मालूम है।
सरकार से नागरिक तक यानी कि government to government, government to citizen, इसमें क्या होता है, सरकार नागरिकों को विभिन्न सेवाओं प्रदान करती है। सरकार क्या करती है, नागरिकों को विभिन्न सेवाएं प्रदान करती है, जैसा कि आवेदन प्रक्रिया, लाइसेंस प्राप्ति, पेंशन आदि। कहीं पर कोई आवेदन कर रहे हैं आप, जॉब के लिए आवेदन कर रहे हैं, या आप अपना कोई लाइसेंस बना रहे हैं, गैस सॉरी ड्राइविंग लाइसेंस बना रहे हैं, या कोई भी अन्य लाइसेंस बना रहे हैं, ठीक है, पेंशन आदि सब कुछ क्या है, गवर्नमेंट टू सिटीजन, यानी कि सब सारा कुछ ऑनलाइन किया जा रहा है। तो ये क्या है, सरकार से नागरिक तक। अब देखिए नागरिक से सरकार तक, अब देखिए बच्चे यहां पर समझ नहीं पा रहे, I know मैं समझ रहा हूं। कहने का मतलब सरकार से नागरिक तक का कहने का मतलब यह है गवर्नमेंट टू सिटीजन, यानी कि देखिए आपने यहां पर क्या पढ़ा, ई गवर्नेंस का जो क्षेत्र है, यानी कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के माध्यम से सरकार क्या करती है, सरकार क्या करती है, जो सिटीजन है, जो आम नागरिक है, उन तक इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का उपयोग करके समय की बचत कराता है। और इसमें क्या होता है, इसमें क्या होता है, भ्रष्टाचार में कमी होती है, सेवाओं की गुणवत्ता में वृद्धि होती है, सेवाओं की गुण गुणवत्ता में वृद्धि होती है। जैसा कि आप कहीं पर कोई आवेदन करते हैं, जॉब के लिए आवेदन करते हैं, किसी चीज के लिए, किसी चीज के लिए भी कुछ भी हो आप आवेदन करते हैं कहीं पर, यानी कि आपको अपना ऑनलाइन अपना गैस सिलेंडर बुक करना है, तो आप क्या करेंगे, अपने मोबाइल फोन से ही अपना सिलेंडर बुक करेंगे, है ना। गैस का जो सिलेंडर होता है जिस पर आप खाना बनाते हैं, तो आप क्या करते हैं, ऑनलाइन ही बुक करते हैं। तो ये हो गया आवेदन की प्रक्रिया। ये सारा कुछ कैसा किया जा रहा है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के माध्यम से किया जा रहा है। लाइसेंस बनाने की प्राप्ति आप ऑनलाइन ही अपने लाइसेंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं, पेंशन के लिए भी आप ऑनलाइन अप्लाई अप्लाई कर सकते हैं। समझ आ गया ना। अब है नागरिक से सरकार तक, यानी कि सिटीजन टू गवर्नमेंट, ठीक है, सिटीजन टू गवर्नमेंट। इसमें क्या होता है, ये नागरिकों नागरिकों की तरफ से गवर्नमेंट को फीड फीडबैक, शिकायतें और सुझाव प्रदान करने का माध्यम होता है। अब देखिए आप किसी सरकारी विभाग में चले गए अपनी कुछ मांगों को लेकर, कुछ भी आपकी कोई समस्या है, वहां पर किसी भी कर्मचारी ने आपके साथ अभद्रता कर ली, माना कि अभद्रता कर ली, तो आप क्या करेंगे, उनसे जो ऊपर के अधिकारी हैं उनको मेल करेंगे। यदि नहीं सुनते हैं वो, तो आप डायरेक्टली एसडीएम और डीएम के पास जाइए, या फिर उनको कोई एप्लीकेशन बनाकर मेल कर लीजिए, तो आपका काम हो जाएगा। ठीक है, आपका जो भी आपका काम होगा, जो भी आपकी समस्या होगी वो सॉल्व हो जाएगी, और जिस अधिकारी ने आपके साथ अभद्रता की है उसको भी पनिश किया जाएगा, उसको भी पनिशमेंट दिया जाएगा। ठीक है, तो सिटीजन सिटीजन टू गवर्नमेंट यानी कि आम नागरिकों को अपनी आवाज़ सरकार तक पहुंचानी है।
ठीक है, सरकार की कोई पॉलिसी आती है जो कि आम नागरिकों को पसंद नहीं आती है, तो क्या करते हैं, ट्विटर के माध्यम से कैंपेनिंग करते हैं, मेल किया जाता है, है ना, बहुत सारे तरीके हैं सोशल मीडिया के माध्यम से। तो ये सारी चीज़ें क्या होती है, सिटीजन टू गवर्नमेंट। ठीक है, ये सारी चीज़ें आम नागरिकों के माध्यम से इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का उपयोग करके ही किया जाता है। अब देखिए, सरकार से, सॉरी, सरकार से सरकार तक, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट, कहने का मतलब यह है कि सरकार से सरकार तक। अब कौन सी सरकार, केंद्रीय सरकार से राज्य सरकार तक की बात की जा रही है। ठीक है, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट यानी कि केंद्र सरकार से राज्य सरकार तक की बात की जा रही है। इसमें विभिन्न सरकारों के बीच जानकारियों और सहायता सहायता का प्रभाव होता है, जिससे वह सहयोग कर सकती है और अधिक समन्वित निर्णय ले सकती है। कहने का मतलब यह है कि केंद्र सरकार ने कोई योजना योजना केंद्र सरकार कोई योजना लेकर आ गई, अब राज्य सरकार क्या करती है, उसको स्वीकार करती है या नहीं करती है, वो राज्य सरकार पर निर्भर करती है। ठीक है, वो राज्य सरकार पर निर्भर करती है। तो ये क्या हो गया, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट, यानी कि राज्य सरकार को कभी कोई समस्या आती है, कहीं पर कोई आपदा आ गई, कोई भी समस्या हो गई किसी स्टेट में, कोई भी ट्रेजरी हो गई, कोई घटना घट गई, तो क्या करती है केंद्र सरकार, वहां पे हस्तक्षेप करती है, उनकी सहायता करती है, उनकी मदद करती है। ठीक है, राज्य सरकार की वहां पर मदद करती है। तो ये क्या हो गया, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट। समझ आ गया ना आपको अच्छे से। अब है सरकार से व्यापारियों तक, जो व्यापारी होते हैं हमारे व्यापारी भाई बंधु, तो व्यापारियों तक, सरकार से व्यापारियों तक, यानी कि government to businessman, sorry business, government to business, यानी कि सरकार से व्यापारियों, सॉरी सरकार से व्यापारियों तक। तो देखिए यह क्षेत्र व्यवसाय और व्यावसायिक और संगठनों के लिए होता है। जो व्यवसाय यह क्षेत्र होता है, जो बिजनेस का क्षेत्र होता है, किसके लिए होता है, जो व्यवसायिक जो क्षेत्र होता है, ये क्या होता है, व्यवसायिक संगठनों के लिए होता है, जिन्हें लाइसेंस, अनुबंध सूचना आदि प्राप्त करने की सुविधा मिलती है। अब देखिए ये क्या होता है, लाइसेंस बनाने में, जैसे कि आपने कोई उद्योग धंधा करना है, कुछ भी उद्योग करना है आपने, तो सबसे पहले आप अपना लाइसेंस बनाएंगे। ठीक है, यदि आपको कोई फैक्ट्री डालनी है, कुछ भी आपको अपनी कंपनी खोलनी है, कपड़ों की कोई फैक्ट्री डालनी है, कोई भी आप, आपने लघु उद्योग खोलना है, तो आप सबसे पहले अपना लाइसेंस बनाएंगे। ठीक है, यदि आपको कहीं पर वर्कशॉप डालनी है, गाड़ी से लेकर मोटर मैकेनिक का कोई वर्कशॉप डालना है, तो सबसे पहले आपको अपना लाइसेंस बनाना होगा, अपना प्रमाण पत्र बनाना होगा। अनुबंध सूचना आदि प्राप्त करने की सुविधा मिलती है। PMKY एक योजना आई थी हमारी सरकार की, P P M K Y, तो वहाँ पर सिलाई से संबंधित, कंप्यूटर से संबंधित और मेडिसिन से संबंधित, मेडिकल से संबंधित ये सारा कुछ वहाँ पर प्रमाण पत्र दिया जाता था और वहाँ पर उसके माध्यम से आप अपनी दुकान भी खोल सकते हैं और बैंक से लोन वोन भी निकाल सकते हैं। तो ये क्या हो गया, एक उद्योग खोलने के लिए सरकार ने क्या किया, एक मदद की, यानी कि गवर्नमेंट टू बिजनेस, यानी कि सरकार ने आपको आपके उद्योग खोलने के लिए, आपको आपका बिजनेस सेटअप करने के लिए, स्टार्टअप करने के लिए मदद किया। तो ये है इसका मतलब गवर्नमेंट टू बिजनेस, समझ गए ना आप। इस तरह से ई गवर्नेंस एक ऐसी प्रक्रिया है, ई गवर्नेंस एक ऐसी प्रक्रिया है जो सरकारी जानकारी और सेवाओं को नागरिकों और व्यवसायों तक पहुंचाने में मदद करती है। ठीक है, मदद करती है, ये एक माध्यम है। क्या है ई गवर्नेंस, क्या है, एक माध्यम है सरकार से आम नागरिक, सरकार से जो व्यवसायिक हैं, और सरकार से सरकार, और नागरिकों से सरकार, और व्यवसायिक से सरकार। ठीक है, इतना आपको समझ आ गया ना अच्छे से। सो गाइस, इस क्लास की पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए और क्लास का notification भी आपको सबसे पहले टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर लिया जाता है। इंस्टाग्राम पे आप फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पेज को लाइक कर सकते हैं। और देखिए इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिए। जब आप बेल आइकन को प्रेस करेंगे तभी आपको क्लास का notification मिलेगा। सो गाइस, आज की क्लास हमारी यहीं तक।